बहुत ही कम ऐसा होता है, जब हमारी इंडिया में किसी फिल्म को उसकी आक्टरक वज़े से नहीं, बलकि उसकी दिरेक्टरक वज़े से जाना जाता है। बहुत ही कम ऐसा होता है जब कोई actor या director अपनी previous hit film की success को उतनी grand तरीके से repeat कर पाता जैसे उसने पिछली बार किया था पर एक्जामपल प्रभास की साहो और आदेशया पर SS राजा मोली सर ने अपने बाहु बली के बाद RRR से ये प्रूफ कर दिया कि वो अपनी success को ना बलकि वो repeat तो कर सकते हैं ही बलकि उसको और भी जादा grand तरीके से show भी कर सकते हैं तो हां मैंने तो देख लिए RRR और मैं दे राम चरण की character राम से होती है जो British government का एक officer होता है जो अपनी seniors की orders मानने के लिए कुछ भी करेगा वही भीम गौंडा समाज का protector होता है जो डेली आया होता है because Britishess ने उसकी भेहन को kidnap कर लिया होता है तो एक दिन किस्मत से राम और भीम एक जगे पर एक बच्चे को बचाने के वज़े से मिल जाते हैं और दोनों में गहरी दोस्ती हो जाती है तो क्या ये दोस्ती ऐसे ही रहेगी या तूट जाएगी? क्या भीम अपनी भेहन से मिल पाएगा? क्या भीम को अपनी भेहन से मिलने का मौका मिलेगा? क्या राम अपना मकसद पूरा कर पाएगा? और भीम क्यों अफ्तर के नाम से दिल्ली में छुपा हुआ है? वैले जानने बिटिश राज के जमाने से लिया गया है, जहां वो इंडियन्स को exploit करते हैं, पर इसकी story and characters completely fictional है और story काफी simple है, दो दोस्तों की कहानी बस दाज से, पर मुवी की वो बाते जो इसे special बनाती है, वो इसका perfectly लिखा गया screenplay, इसके visual effects, इसके music, जो perfectly situational है, और कानों को सुकून दे मुवी के action sequence, जो की well choreographed है, मुवी आपको अच्छे से 3 घंटे तक बांद के रखती है, मुवी का first half powerful है, fast paced है, और बहुत हद तक आपको बहुबली की याद दिलाईगी, बढ़ हां, second half थोड़ा से slow हो जाता है, पर वो मुवी को पूरी तरे से justify भी करता है, मुवी आपक पिता का रोल निभाया है फिल्म में, और जो की बहुत ही खुबसूरत तरीके से बहुत ही लाजवाब तरीके से उन्होंने उस रोल को निभाया है, पर वही अगर आले भट के रोल के significance की अगर बात करें, तो मुवी में उनका रोल इतना भी कोच मुझे खास नहीं लगा, पर अगर बात करें, एसस राजमोले सर की direction and vision की, तु उन्होंने अपने फिल्म से मेरा दिल जीत लिया, मतलब जहाँ जहाँ ज़रूत थी VFX की, वहीं पर इप्रॉपर ली तरीके से उसका use किया गया है, मुवी में fire and water का symbolic उन्होंने perfectly तरीके से use किया है, जो फिल्म को एक जाद ही rust लगा, अगर आपको याद होगा कि बहुत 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 में किस तरह से सब कुछ ठीक चल रहा होता है, लेकिन फिर ending में ये वाला सीन आता है, और फिर याद आता है कि यार ये तो south की film है यार, बस वही same feeling RRR के साथ आती है, but then हमें ये भी समझना जरूरी है कि यही तो हमारी Indian Cinema का style है, and ये film एक Indian masala film है, तो I think इतना तो चलता है, तो मेरी तरह से तो film को 5 stars out of 5 stars, ये film literally perfect film के list में आती है, अगर last के action को थोड़ा सा ignore किया जाए तो, and हाँ, ये film यकीनन Indian Cinema का pride कहां जा सकता है, तो आपको कैसी लगी है film, हमें comment section में जरूर बताए, and मैं personally आपके comments का reply दूँगा, RRR को आप अपने पासी के theatres में जाके देख सकते है, and ये film आपको disappoint नहीं करेगी, इसकी guarantee मैं लेता हूँ, with that being said, thank you for watching this video, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like करे, ज्यादा ही पसंद आया तो share करे, and चैनल को subscribe करना न करे, all दो羅 आपको वीडिय है, नहीं। करे उन्यूम gua You